नीरज, धीरज, पंकज, सोनू, गौतम और प्रियंका, ये सब साथियों का कहना यह है कि पोषण किसे कहते हैं। तो आज आपको बहुत ही आसानी से क्लियर होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पोषण, ठीक है। तो भाई साहब आपको बशर्ते ये ख्याल रखना है कि आपको बिल्कुल डरना नहीं है। यहाँ पर मैं आपको आसानी से समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पोषण, ओके, और पोषण को इंग्लिश में Nutrition कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर रहा होगा। और यहाँ पर मैंने आसानी से क्या लिख रखा है, यहाँ पर देखिए, भोजन लेने की क्रिया पोषण कहलाती है। मतलब गाइज आज हम चावल खाएं, ठीक है, तो कल हम रोटी खाएंगे, कल और कुछ खाएंगे, ठीक है, कल मछली भी खा लेंगे, कल मुर्गा भी खा लेंगे। तो रोज़ रोज़ हम खाना खाएंगे ही खाएंगे। तो रोज़ रोज़ खाएंगे तो हमें कुछ कुछ भोजन में भी चेंजिंग होगा, वो आपको पता है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है। तो भाई साहब भोजन लेने की क्रिया ही हमारा पोषण कहलाता है, ठीक है। तो ये आपको ख्याल रखना है। और इसके बाद लेकिन गाइज वास्तव में आपको क्या करना है, भोजन का अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण तथा बहिष्करण की क्रियाओं को पोषण कहते हैं। तो ये छोटा सा टॉपिक है, यहाँ पर आप समझिए। भाई साहब हमने तो आसानी से कह दिया आसान भाषा में कि भोजन लेने की क्रिया पोषण कहलाती है, लेकिन वास्तव में यानी लेकिन रियलिटी में क्या होगा कि भोजन अंदर जाएगा। अब यहाँ पर यह परिभाषा से लगता है कि भोजन लेने की क्रिया पोषण कहलाती है। अब आपके सामने अगर हम भोजन लाकर रख देते हैं तो क्या वो पोषण कहलाएगा? नहीं भाई साहब नहीं। भोजन पहले अंतर्ग्रहण होगा, यानी भोजन अंदर जाएगा। अंतर्ग्रहण का मतलब भोजन का अंदर जाना, मुख द्वारा अंदर जाना। और इसके बाद पाचन, जब भोजन अंदर चल गया तो उसको भोजन को टूटना। इसके बाद अवशोषण, भोजन जब टूट गया तो भाई साहब अवशोषण का मतलब पोषक तत्वों को खिंचाना, ठीक है। और स्वांगीकरण का मतलब पोषक तत्व जो भी खिंचाया उसको काम में लाना, और बहिष्करण का मतलब गंदे पदार्थों को हमारे शरीर से बाहर कर देना। ये सभी क्रियाएं हमारे क्या कहलाते हैं, पोषण। तो भाई साहब पोषण के बारे में कुछ जानकारी आपको प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ? भाई साहब अंतर्ग्रहण का मतलब, पाचन का मतलब, अवशोषण का मतलब, स्वांगीकरण का मतलब, बहिष्करण का मतलब यहाँ पर मैंने आसानी से लिख रखा है। तो गाइस यहाँ पर आप आसानी से इसे लिख लीजिए। और आसान है, अंतर्ग्रहण का मतलब भोजन मुंह द्वारा अंदर जाना, और पाचन का मतलब भोजन को टूटना, यानी हमारे अंदर जो गया भोजन उसको टूटना, और अवशोषण का मतलब टूटे हुए भोजन में से पोषक तत्व खिंचाना। भाई साहब पोषक तत्व खिंचाना, पोषक तत्वों का आपने नाम सुना होगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, साथ ही जल एवं रुचांश।
ये सब हमारे भोजन में होते हैं, तो उनमें से खिंचाना हमारा कहलाता है अवशोषण, ठीक है। और इसके बाद स्वांगीकरण, जो भी हम भोजन को खींचे, यानी खींचे गए पोषक तत्वों को काम में लाना, ठीक है। जब मान लेते हैं भोजन खींच लिए तो उसको काम में लाना, ठीक है, आवश्यकता अनुसार कहाँ कितना काम में आ रहा है वही हमारा काम में लाना ही कहलाता है स्वांगीकरण। और इसके बाद हमारा आ जाता है बहिष्करण। बहिष्करण में आ जाता है गंदे पदार्थों को बाहर निकालना। तो ये सब आप आसानी से समझ सकते हैं। तो गाइज पोषण के बारे में आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा? याद रखिए भोजन लेने की क्रिया हमारा पोषण कहलाता है, ठीक है। लेकिन वास्तव में बस यही भोजन अंदर जाना, पचना, अवशोषण होना, स्वांगीकरण, बहिष्करण, ये सभी क्रियाएं पोषण कहलाते हैं, ठीक है। और ज़्यादा कुछ नहीं है यार, जो हमें पता नहीं होता है ना वो शुरू शुरू हमें याद ही करना पड़ता है। तो बस कुछ नहीं है आज के इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो करना मत भूलना, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck.